Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ का federalism. अगर आपको क्लास के अंदर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप किसके पास जाते हो? क्लास टीचर के पास। अगर वो प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व ना हो फिर किसके पास जाओगे? प्रिंसिपल के पास। प्रिंसिपल भी उस दिक्कत को सॉल्व ना कर पाए तब आप स्कूल के ओनर के पास जाओगे। तो इसी तरीके से कुछ हमारा federalism वर्क करता है। देखो यहाँ पर था राजेश। राजेश यूपी के अंदर रहता है। यूपी में जिस जगह पर वो रहता है उसके स्कूल के अंदर कंप्यूटर लैब नहीं है। परेशान होकर राजेश अपने लोकल गवर्नमेंट लीडर को ये सारी प्रॉब्लम बता देता है। लोकल गवर्नमेंट लीडर बोलते हैं कि ठीक है, मैं तुम्हारी बात और बड़े लीडर्स तक पहुंचा दूंगा और शायद वो लोग फिर यहाँ पर स्कूल के अंदर कंप्यूटर लैब लगवा दें। अच्छा, यहीं पर होता है श्याम। राजेश और श्याम रहते तो यूपी के अंदर ही हैं, लेकिन दोनों की प्रॉब्लम बहुत अलग-अलग है। अब जो श्याम है, श्याम की ये प्रॉब्लम है कि उसके विलेज के अंदर तो स्कूल ही नहीं है, तो बेचारा श्याम बहुत दुखी है। बोलता है कि देखो राजेश के विलेज के विलेज के अंदर स्कूल तो है और वहाँ पर कंप्यूटर लैब भी है, लेकिन मैं यूपी के अंदर जिस विलेज में रहता हूँ वहाँ पर तो स्कूल ही नहीं है। तो अब ये अपने लोकल गवर्नमेंट लीडर के पास ये प्रॉब्लम लेके जाता है। अब देखो स्टेट एक ही है, ठीक है, लेकिन दो अलग-अलग जगहें हैं और दोनों अलग-अलग जगहों के बच्चों को अलग-अलग प्रॉब्लम्स हैं। तो अब ये जो प्रॉब्लम्स है ये किसके पास लेकर गए थे? लोकल लीडर के पास। अगर लोकल लीडर इनकी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पा रहा है तो उसने बोला है कि इस प्रॉब्लम को मैं किसके पास लेकर जाऊंगा? स्टेट गवर्नमेंट के पास या फिर जो इनसे बड़े लीडर्स हैं उनके पास। फाइनली अगर स्टेट गवर्नमेंट भी किसी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाती है तो वो किसके पास जाती है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। तो federalism एक ऐसा सिस्टम होता है जिसके अंदर गवर्नमेंट की पावर को डिवाइड कर रखा होता है between central authority and other various constituent units of country. जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट सबसे पावरफुल होती है, उसके बाद और भी अलग-अलग पार्ट्स होते हैं इस गवर्नमेंट के जिनके अंदर पावर को डिवाइड करा होता है। What are the features of federalism? Federalism के फीचर क्या होते हैं? Federalism के अंदर दो या दो से ज्यादा लेवल ऑफ गवर्नमेंट होती है। Different tiers of the government govern the same citizen, लेकिन each government has power independent of the other. मतलब क्या है इसका? देखो अब ये जो चीकू है, मान लो इसको नोट का कलर पसंद नहीं आ रहा। अब ये, ये जो नोट का कलर है, करेंसी का कलर है, इसको पसंद नहीं आ रहा, तो ये किसको रिक्वेस्ट करे इस कलर को चेंज करने के लिए? सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को या फिर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को, यानी कि लोकल गवर्नमेंट को। तो चीकू किसको कंप्लेन कर सकता है इस चीज़ के रिलेटेड? सेंट्रल गवर्नमेंट को, क्योंकि पैसे के रिलेटेड ज़्यादातर चीज़ें कौन देखती है? Central government.
अच्छा, चीकू के एरिया के अंदर पानी नहीं आ रहा है, तो अब चीकू किसको कांटेक्ट करेगा? स्टेट गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को या फिर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन यानी कि लोकल गवर्नमेंट को? किसको कांटेक्ट करेगा इन तीनों में से? म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को। उनको बोलेगा कि भाई देखो हमारे एरिया के अंदर पानी नहीं आ रहा। अच्छा ये बताओ कि अगर चीकू ने कोई क्राइम कर दिया है, बहुत बड़ा कोई अपराध कर दिया है, तो सबसे पहले इसके ऊपर कौन एक्शन लेगा? स्टेट गवर्नमेंट, क्योंकि पुलिस जो है वो ज़्यादातर स्टेट गवर्नमेंट के कंट्रोल में होती है। तो यहाँ पर अलग-अलग गवर्नमेंट की अलग-अलग पावर हैं और अलग-अलग रिस्पॉन्सिबिलिटियाँ हैं, यानी कि अलग-अलग जिम्मेदारी हैं। जैसे सेम स्कूल वाला ही सिस्टम है, मैथ्स के टीचर अलग होते हैं, इंग्लिश के टीचर अलग होते हैं, साइंस के टीचर अलग होते हैं। अगर आप मैथ्स में अच्छा नहीं कर रहे हो तो आपकी मम्मी क्या इंग्लिश वाले टीचर को जाके कंप्लेंट करेंगी? नहीं, मैथ्स वाले टीचर को करेंगी। तो सेम ऐसे ही अगर चीकू को कोई भी प्रॉब्लम हो रही है वाटर के रिलेटेड तो वो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को कंप्लेंट करेगा, ना कि सेंट्रल या फिर स्टेट गवर्नमेंट को। तो पावर्स डिवाइडेड हैं जिससे कि गवर्नमेंट अच्छे से वर्क कर पाए। Next, fundamental of provision of constitution can not be changed by one level of government. अच्छा सोचो, इनमें से सेंट्रल, स्टेट गवर्नमेंट और म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन यानी कि लोकल गवर्नमेंट से कोई एक ऐसी गवर्नमेंट हो जो ये सोचे कि सारी पावर मैं अपने हाथ में ले लूँ, तो ऐसा पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है। अभी सबसे पहले तो मैंने आपको ये बताया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट सबसे स्ट्रांग होती है, सबसे पावरफुल होती है। मान लो सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे कि मैं स्टेट गवर्नमेंट और जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन यानी कि लोकल गवर्नमेंट है इसको हटाकर सबसे पावरफुल खुद ब खुद बन जाऊं, तो वो ऐसा नहीं कर सकते। वाई ऐसा क्यों नहीं कर सकते? Because of constitution. Constitution के अंदर इस चीज़ के लिए मना लिखा है और कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इस पावर को चेंज करने के लिए काफ़ी लंबा प्रोसीजर बताया गया है। जो जुडिशरी है इस कॉन्फ्लिक्ट को रोकती है between central and regional government, जिससे कि कोई भी ऐसा ना करे कि एक दूसरे की पावर को छीनने की कोशिश करे। जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट है वो कभी-कभी कोशिश करती है कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन यानी कि जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं उनकी पावर को अपने हाथ में ले ले, या फिर जो लोकल गवर्नमेंट है वो ये कोशिश करती है कि हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर को अपने हाथ में ले ले। अब इन दोनों को ऐसा करने से रोकता कौन है? जुडिशरी, यानी कि हमारा जो कोर्ट है वो रोकता है इन सब चीज़ों को गलत होने से। Source of revenue for each level of governments are clearly specified to ensure its financial autonomy. अब देखो क्या होता है कि हर एक गवर्नमेंट को पैसा चाहिए चलने के लिए, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट को भी पैसा चाहिए, स्टेट गवर्नमेंट को भी चाहिए और म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को भी चाहिए। तो ये अलग-अलग जो गवर्नमेंट है ये अलग-अलग तरीके से पैसा कमाती है। जैसे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कहाँ से वाटर रिलेटेड, मान लो जो भी हम लोग अपने घर के अंदर वाटर को यूज़ करते हैं उस सारा जो भी वाटर होगा उसके रिलेटेड जो भी बिल आएगा वो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के पास जाएगा। तो यहाँ से जो हमारी लोकल गवर्नमेंट होती है वो पैसा कमाती है, स्टेट गवर्नमेंट कुछ अलग तरीके से कमाती है और जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है वो भी एक अलग तरीके से, अलग मेथड से पैसा कमाती है। आई होप अब आपको ये क्लियर होगा। ये कोई ऐड नहीं है, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देनी है। एजुकेशन को इजी और अफोर्डेबल बनाने के लिए हमने एक इंपॉर्टेंट स्टेप लिया है। आपके लिए हमने रेडी करा है स्पेशल कंटेंट जो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। इसमें आपको मिलेंगे चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर, हर चैप्टर के नोट्स, साथ में कंबाइंड टेस्ट पेपर्स और प्रायोरिटी डाउट क्लियरिंग। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 299 के मेंबरशिप प्राइस में। Subscribe के साथ में ज्वाइन के बटन पे क्लिक करके आपको ये मेंबरशिप परचेज करनी है। ये प्राइस लिमिटेड टाइम के लिए है। अरे वाह भैया, इतने कम प्राइस में इतनी सारी चीजें, मैं तो अभी मेंबर बन जाता हूं। अब हम पढ़ने वाले हैं काइंड्स ऑफ फेडरेशंस के बारे में। आखिरकार फेडरेशंस क्या होती हैं? कमिंग टुगेदर फेडरेशन मतलब जब बहुत सारे इंडिपेंडेंट स्टेट्स मिलकर खुद की एक बहुत बड़ी यूनिट बनाते हैं तो उसे ही बोलते हैं हम लोग कमिंग टुगेदर फेडरेशन। लेकिन इसके अंदर जो पावर होती है वो हर एक स्टेट के पास इक्वल होती है। अच्छा, इसका एग्जाम्पल है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के अंदर आप काउंट करोगे तो 1 2 3 4 5 6 7, 7 इंडिपेंडेंट स्टेट्स थे। इन्होंने डिसाइड करा के मिलकर क्यों ना एक बढ़िया सा देश बनाया जाए, एक बढ़िया सी गवर्नमेंट बनाई जाए, एक बड़ी यूनिट बनाई जाए। तो ऐसा ही हुआ। लेकिन उससे पहले इन लोगों ने ये समझौता करा कि हम जितने भी इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं हमारी पावर कम नहीं होनी चाहिए, चाहे हम लोग मिलकर एक खुद की बड़ी यूनिट बनाएंगे लेकिन फिर भी हम सबके पास पावर उतनी ही रहनी चाहिए। तो ऐसे केस में हम लोग बोलते हैं कमिंग टुगेदर फेडरेशन बन गई है। तो ऑस्ट्रेलिया क्या है? It is a coming together federation, क्योंकि हर एक इंडिपेंडेंट स्टेट के पास इक्वल अमाउंट ऑफ पावर है। अच्छा, इंडिया क्या है? India is holding together federation. Coming together federation और होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन के अंदर क्या फ़र्क है? जैसे इंडिया के अंदर आपने देखा है कि बहुत सारे अलग-अलग स्टेट्स होते हैं, जब सारे स्टेट्स मिल जाते हैं तब इंडिया बनता है। ये तो कुछ कुछ कमिंग टुगेदर फेडरेशन जैसा ही लग रहा है। लेकिन कमिंग टुगेदर फेडरेशन में मैंने एक चीज़ बोली थी कि हर एक स्टेट के पास इक्वल अमाउंट ऑफ पावर होती है।
इंडिया के अंदर ऐसा नहीं है, हर एक स्टेट के पास डिफरेंट अमाउंट ऑफ पावर है। अगर मैं बात करूं दिल्ली की, दिल्ली क्या है, एक यूनियन टेरिटरी है, दिल्ली के पास थोड़ी कम पावर्स है कंपेयर टू अदर स्टेट्स। अगर मैं बात करूं कुछ ऐसे स्टेट्स की जिनको स्पेशल तरीके का ट्रीटमेंट मिला हुआ है, तो वो जो स्टेट्स होते हैं वहाँ पर आप अपनी प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकते हो। जैसे इंडिया के अंदर आप, अ, कहीं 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 जगह पर ही सेलेक्टिव स्टेट्स के अंदर प्रॉपर्टीज़ नहीं खरीद सकते हो, तो उनको क्या मिला होता है, स्पेशल स्टेटस मिला होता है। तो वो स्टेट्स क्या है, उनको एक स्पेशल तरीके की पावर मिली हुई है, इक्वल पावर नहीं है। जैसा कि क-, अ, कमिंग टुगेदर जो फेडरेशन होती है उससे बिल्कुल अलग है ये बात। कमिंग टुगेदर फेडरेशन में क्या होता है, हर एक स्टेट के पास इक्वल अमाउंट ऑफ पावर होती है, लेकिन यहाँ पर होल्डिंग टुगेदर में क्या होता है, किसी स्टेट के पास ज़्यादा पावर होती है, किसी के पास कम। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि इंडिया के अंदर कैसी फेडरेशन है, it is holding together federation. Holding together और कमिंग टुगेदर में क्या फ़र्क है? कमिंग टुगेदर में सारी पावर जो होती है वो इक्वली शेयर्ड होती है। होल्डिंग टुगेदर में क्या होती है, जो पावर होती है किसी स्टेट के पास ज़्यादा होती है, किसी स्टेट के पास कम होती है। इंडिया एक फेडरल कंट्री कैसे है? देखो, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसने ओरिजिनली तो टू टायर गवर्नमेंट ही बनाई थी। एक थी सेंट्रल गवर्नमेंट और दूसरी थी स्टेट गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि यूनियन ऑफ इंडिया भी बोल सकते हैं हम लोग, और दूसरी जो स्टेट गवर्नमेंट थी यही बनाई गई थी कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू। लेकिन बहुत सारी प्रॉब्लम आने लगी। अब प्रॉब्लम आने की वजह से ये डिसीजन लिया गया कि एक और थर्ड गवर्नमेंट बनाई जाए। और इस थर्ड गवर्नमेंट को बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? मान लो किसी को कोई भी प्रॉब्लम होती थी अपने स्टेट के अंदर, जैसे यहाँ पर ये जो ऊपर दोनों बच्चे थे, अब ये दोनों बच्चे, इनको कोई भी छोटी मोटी प्रॉब्लम हुई, लोकल गवर्नमेंट के पास जाने के बजाय ये स्टेट गवर्नमेंट के पास जा रहे थे, और स्टेट गवर्नमेंट के पास बहुत सारे लोग होने की वजह से काम अच्छे से नहीं हो पा रहे थे। तभी डिसाइड हुआ कि एक लोकल गवर्नमेंट भी बनाई जाए, क्योंकि हमारी कंट्री बहुत बड़ी है। और ये जो लोकल गवर्नमेंट है इसे हम लोग बोलते हैं पंचायत्स या फिर म्युनिसिपैलिटीज़, और इसे बोलते हैं हम लोग थर्ड टायर ऑफ federalism. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर आप जिस भी स्टेट के अंदर रहते हो वहाँ पर सबसे पहले सेंट्रल गवर्नमेंट आपको रूल करती है, फिर स्टेट गवर्नमेंट और फिर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन या फिर पंचायती राज। जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसने डिवाइड करी है पावर बिटवीन यूनियन गवर्नमेंट यानी कि central government and the state government. तो इसके लिए तीन लिस्ट हैं। जो यूनियन लिस्ट है उसके अंदर वो सारी चीज़ें आती हैं जो यूनियन गवर्नमेंट यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट कंट्रोल करेगी। तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर साफ-साफ लिखा गया है कि ये सारी चीज़ें हैं, इनके ऊपर कंट्रोल किसका चलेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट का। और कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये भी लिखा है कि जो भी चीज़ है स्टेट गवर्नमेंट के कंट्रोल में आने वाली वो स्टेट गवर्नमेंट कंट्रोल करेगी। अच्छा, कुछ ऐसे सब्जेक्ट होते हैं जैसे कि, अ, trade unions, marriage, adoption, education का सक्सेस और भी बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं, उनको बोलते हैं हम लोग कॉन्करेंट लिस्ट। अब ये जो कॉन्करेंट लिस्ट होती है ना, इसके अंदर क्या होता है, सब्जेक्ट ऑफ कॉमन इंटरेस्ट, मतलब इसके अंदर दोनों स्टेट गवर्नमेंट भी और सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि जो यूनियन लिस्ट होती है, ये दोनों ही मिलकर काम करते हैं और डिसाइड करते हैं जो भी डिसीजन इन्हें लेना होता है। तो स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट मिलकर कहाँ पर डिसीजन लेती है, ऑन कॉन्करेंट लिस्ट जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर दी गई है। फिर कुछ ऐसे मैटर आते हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशन लिखते टाइम थे ही नहीं, जैसे कि मैटर कौन से हो गए, जैसे कि कंप्यूटर के रिलेटेड, टेक्नोलॉजी के रिलेटेड कोई मैटर हो गया, इंटरनेट के रिलेटेड मैटर हो गया। अब इसको कौन सॉल्व करेगा, जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया था तब तो इंटरनेट था ही नहीं। तो इन सारे मैटर्स को सॉल्व करती है हमारी यूनियन गवर्नमेंट ही। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये लिखा गया है कि जो रेजिड्यूरी सब्जेक्ट है, मतलब वो वाले सब्जेक्ट जो कि इन तीन, तीन लिस्टों के अंदर भी मेंशन नहीं है, जैसे कि इंटरनेट की कोई भी प्रॉब्लम होती है वो मेंशन नहीं है इन लिस्टों के अंदर, तो उनको कौन देखेगी, यूनियन गवर्नमेंट। इंटरनेट एक छोटा सा एग्जांपल है, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जैसे कि क्रिप्टो करेंसी, बिटकॉइन। अगर आपने बिटकॉइन के बारे में सुना है तो बहुत अच्छा है, नहीं सुना तो कोई बात नहीं, उसको भी कौन सी गवर्नमेंट देखने वाली है, union government. Features of Indian federation. Indian federation के क्या फीचर्स हैं? देखो, सबसे पहले हमने जैसा अभी देखा था कि इंडियन फेडरेशन कैसी है, it is what kind of federation, holding together federation. Holding together federation का मतलब ये होता है कि हर एक स्टेट के पास इक्वल पावर नहीं है, तो यही लिखा गया है जितने भी स्टेट्स हैं उनके पास इक्वल पावर नहीं है। जो पार्लियामेंट है वो खुद से ही पावर शेयरिंग को चेंज नहीं कर सकती। पावर शेयरिंग को चेंज करने के लिए both the houses of parliament की परमिशन चाहिए और इसमें भी 2/3 मेजॉरिटी होनी चाहिए। मतलब कि अगर आपको पावर शेयरिंग चेंज करनी है, कहीं से भी कुछ भी प्रोसेस करना है पावर शेयरिंग चेंज करने का, तो ये काफ़ी ज़्यादा लंबा चौड़ा प्रोसेस होने वाला है। ऐसा नहीं है कि मान लो सेंट्रल गवर्नमेंट ज़्यादा पावरफुल है तो वो ये सोचे कि स्टेट गवर्नमेंट को मैं हटा देता हूँ और मैं ही अकेला रूल करता हूँ पूरी कंट्री के ऊपर, तो वो ऐसा नहीं कर सकते। इसके लिए उन्हें परमिशन लेनी पड़ेगी फ्रॉम बोथ द हाउसेस और साथ में उनको 2/3 मेजॉरिटी भी चाहिए होगी। कोई भी ऐसा रूल और रेगुलेशन जो कि सही से इम्प्लीमेंट नहीं होता उसको ओवरसी करती है हमारी जुडिशरी यानी कि कोर्ट। और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस अगर अच्छे से फॉलो नहीं हो रहे हैं तो उसके ऊपर भी जुडिशरी एक्शन लेती है। आखिर federalism को कैसे प्रैक्टिस करा जाता है?
तो ये आप इंडिया का मैप देख रहे हो, ये मैप है 1951 का और ये है 2019 का। ज़रा ध्यान से देखो कितनी ज़्यादा शेप और साइज़ में डिफरेंस है स्टेट्स के। अलग-अलग स्टेट्स का शेप और साइज़ चेंज होता रहा है और कितना ज़्यादा चेंज हो गया है 2019 तक आते आते। तो, तो यहाँ पर अलग-अलग स्टेट्स की जो बाउंड्रीज हैं ये कैसे डिफाइन होती हैं? ये डिफाइन होती है on the basis of the language. अगर किसी स्टेट के अंदर हरियाणवी बोली जा रही है तो वो कहाँ तक बोली जा रही है, जिस भी रीजन तक हरियाणवी बोली जाएगी वहाँ तक की जगह को हम कंसीडर कर लेंगे हरियाणा। तो ऐसे ही अगर किसी स्टेट के अंदर जा रही है आसाम की जो लैंग्वेज है वो बोली जा रही है तो वहाँ पर हम लोग डिसाइड कर लेंगे कि यहाँ तक आसाम है। तो on the basis of language, on the basis of culture हमने स्टेट्स का जनरली डिवीजन करा। लेकिन एक लैंग्वेज पॉलिसी लाना भी ज़रूरी थी। देखो इंडिया के अंदर डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स तो हैं, अलग-अलग स्टेट्स होने के कारण, अलग-अलग तरीके के लोग होने के कारण हमारे एक देश के अंदर कोई किसी भी स्टेट के अंदर रहता है, डिफरेंट लैंग्वेज बोलता है, लेकिन हम सब अपने आप को इंडियन ही कंसीडर करते हैं। और अगर कोई भी बात आती है तो हम लोग बोलते हैं कि हम सब इंडियन हैं और हम सब एक हैं। तो ऐसा क्या है, ऐसा क्या करा हमारी गवर्नमेंट ने, ऐसा क्या करा है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने कि जब भी कोई प्रॉब्लम आती है या जब भी कोई दिक्कत आती है तो हम सब लोग मिलकर बोलते हैं कि हम सब एक हैं, हम सब इंडियंस हैं। तो ये है कुछ लैंग्वेज पॉलिसी का कमाल। देखो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लैंग्वेज, किसी भी लैंग्वेज को नेशनल लैंग्वेज नहीं बनाया गया। जैसा आपने पिछले चैप्टर के अंदर पढ़ा, पढ़ा होगा कि जो श्रीलंका थी वहाँ की एक नेशनल लैंग्वेज बन गई थी सिन्हला। इंडिया के अंदर कोई भी नेशनल लैंग्वेज नहीं है। हिंदी हालांकि बोली बहुत ज़्यादा जाती है, इसी वजह से हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया गया, लेकिन नेशनल लैंग्वेज नहीं बनाया गया। हिंदी के अलावा भी इंडिया के अंदर 21 अदर लैंग्वेजेस है जिन्हें रिकॉग्नाइज करा जाता है as a scheduled languages by the constitution. हर एक स्टेट की खुद की भी ऑफिशियल लैंग्वेज होती है। इंग्लिश और हिंदी को यूज़ करा जाता है फॉर ऑफिशियल पर्पस, क्योंकि ये दो ऐसी लैंग्वेजेस हैं जो ऑल ओवर इंडिया सब लोग जानते ही हैं। इन दोनों में से कोई ना कोई एक लैंग्वेज तो जानते ही है। सेंटर स्टेट रिलेशन, देखो sharing of power between centre and the state की वजह से ही जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ने बनाया है ये जो पूरा सिस्टम, इसकी वजह से जो federalism है ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुली इंडिया के अंदर वर्क करता है। देखो दोनों के अंदर पावर शेयरिंग अच्छे से होती है, जैसे कि जो हमारा सेंट्रल है और जो स्टेट है, ये देखो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के बीच में पावर शेयरिंग अच्छे तरीके से होती है, तो काफ़ी अच्छे से फेडरल गवर्नमेंट रन कर पाती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आई होप अब आपको क्लियर होगा कि सेंटर और स्टेट के बीच में जो स्ट्रेंथ है वो किस चीज़ से इंक्रीज हुई है? This is due to the constitution. Next, 1990 के अंदर बहुत सारी रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज थी स्टेट्स के अंदर जो बनी, जिसकी वजह से जो कोएलिशन गवर्नमेंट बन रही थी हमारी कंट्री के अंदर, उस गवर्नमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो गया सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए कि वो डिसमिस कर सके स्टेट गवर्नमेंट को एक नॉन डेमोक्रेटिक मैनर में। अच्छा, यहाँ पर आपको इस चीज़ को समझने के लिए एक थोड़ी सी स्टोरी समझनी पड़ेगी। देखो, पहले क्या हो रहा था इंडिया के अंदर कि बहुत सारी पार्टीज अलायंस बनाकर स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट बना लेती थी। अब सेंट्रल गवर्नमेंट सबसे पावरफुल है, आपको पता है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट की पावर को कम कर सकती है या फिर हटा दे। ऐसा ना हो, इसके लिए क्या हुआ कि बहुत सारी अलग-अलग ये देखने को मिला कि रीजनल पार्टीज जीतने लगी और रीजनल पार्टीज रूल करने लगी। अब ये जो रीजनल पार्टीज थी इन्होंने काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट कर दिया सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए अपनी मनमानी करना। मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी मर्जी से किसी स्टेट की पावर को नहीं छीन सकती, सिंपल मतलब ये है। तो यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो खुद से किसी भी स्टेट की पावर को नहीं छीन सकती। जैसा कि अभी हमने ऊपर पढ़ा था कि अकॉर्डिंग टू our constitution सिर्फ टू टायर्स ऑफ गवर्नमेंट थे, एक थी सेंट्रल गवर्नमेंट और दूसरी थी स्टेट गवर्नमेंट। लेकिन स्टेट गवर्नमेंट जब चीज़ों को अच्छे से हैंडल नहीं कर पा रही थी या फिर स्टेट गवर्नमेंट को लगा कि उसके नीचे भी एक लोकल गवर्नमेंट होनी चाहिए, तो लोकल गवर्नमेंट का फॉर्मेशन हुआ। लेकिन ये जो लोकल बॉडीज़ थी यानी कि लोकल गवर्नमेंट थी, बिफोर 1992 डायरेक्टली इन्हें स्टेट गवर्नमेंट सेलेक्ट कर लेती थी। कोई इलेक्शन नहीं होते थे, मतलब पब्लिक चूज नहीं करती थी अपनी लोकल बॉडीज़ को। तो मान लो अगर कोई स्टेट का चीफ मिनिस्टर है चंपूलाल और उसका बेटा है पप्पूलाल, तो चंपूलाल क्या बोल देगा अपने बेटे पप्पूलाल को कि भाई जाओ पप्पूलाल तुम बन जाओ इस लोकल गवर्नमेंट के लीडर। तो इस तरीके से जो स्टेट गवर्नमेंट के चीफ मिनिस्टर्स थे या लीडर्स थे वो किसी को भी अपनी जान पहचान वाले को लोकल गवर्नमेंट का लीडर बना दे रहे थे। तो ये तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक थी क्योंकि इलेक्शंस नहीं हो रहे थे इनको सेलेक्ट करने के लिए, और जो लोकल बॉडीज़ थी उनके खुद के रिसोर्सेज या पावर तो उनके पास कुछ थी नहीं, वो भी किसके ऊपर डिपेंडेंट थी, वो भी स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंडेंट थी। तो अब ज़रूरत पड़ती है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कुछ चेंज लाने की। अब ये कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, अगर कुछ बच्चों को अभी भी नहीं पता तो कोई बात नहीं। देखो, हमारी कंट्री को रन करने के लिए कुछ सेट ऑफ रूल्स की ज़रूरत पड़ती है, कुछ रूल्स और रेगुलेशन की ज़रूरत पड़ती है।
अब ये जो रूल्स और रेगुलेशन है ये एक बुक के अंदर लिखे जाते हैं जिसे बोलते हैं हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। अब ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर जब भी हमें कोई नया रूल ऐड करना होता है या फिर रूल के अंदर कोई चेंज करना होता है तो हम लोग उसे बोलते हैं अमेंडमेंट। जब हम किसी रूल को चेंज करते हैं तो अमेंडमेंट करते हैं हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। तो ऐसा ही हुआ, जो थर्ड टायर ऑफ डेमोक्रेसी था, मतलब कि जो लोकल गवर्नमेंट्स थी, अब उनके अंदर थोड़ा सा बदलाव लाने की बारी थी। अब मैंडेटरी कर दिया गया था, जो नया हम लोगों ने अमेंडमेंट करा था, चेंज करा था कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, उसके अंदर हमने क्लियरली ये चीज़ मैंडेटरी कर दी कि लोकल गवर्नमेंट बॉडीज़ के इलेक्शन होंगे रेगुलरली। मतलब हम, हम जो जनता है, पीपल है, हम लोग लोकल गवर्नमेंट को चूज़ करेंगे, ना कि कोई लीडर अपने बच्चों को या फिर किसी अपने जान पहचान के रिश्तेदार को लोकल गवर्नमेंट का लीडर बनाकर बिठा देगा। सीट्स जो हैं वो रिजर्व होंगी for schedule caste, schedule tribes और अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए। एटलीस्ट 1/3 ऑफ ऑल पोजीशंस रिजर्व होंगी फॉर वुमेन। तो ऐसा क्यों करा गया? जिससे कि वुमेन एम्पावरमेंट हो और औरतों की जो प्रॉब्लम है वो औरतें जल्दी समझ सकती हैं, इसलिए ज़रूरी है कि औरतों में से भी लीडर बने। तो इसीलिए रिजर्वेशन दिया गया स्पेशली फॉर वुमेन। एक इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन बनाया गया जिसे बोला स्टेट इलेक्शन कमीशन। देखो ये सारी चीज़ें अच्छे से फॉलो हो रही हैं या नहीं हो रही, इन सब का ध्यान कौन रखता है? स्टेट इलेक्शन कमीशन। वही देखता है कि ये कोई रूल तो नहीं ब्रेक हो रहे हैं यहाँ कहीं पर, और अगर कोई रूल ब्रेक होता है तो उस चीज़ के ऊपर वार्निंग देता है और पनिशमेंट भी स्टेट इलेक्शन कमीशन भी देता है। हर एक स्टेट के अंदर अलग-अलग स्टेट इलेक्शन कमीशन है। जो स्टेट गवर्नमेंट है उसको अब एक और नया रूल फॉलो करना पड़ता है, वो ये है कि कुछ पावर्स उसे शेयर करनी होती है और कुछ रेवेन्यू, मतलब कुछ पैसा भी शेयर करना होता है विद लोकल गवर्नमेंट बॉडीज। तो यहाँ पर अब आपको पता चला होगा डीसेंट्रलाइजेशन इन इंडिया, इंडिया के अंदर कैसे चेंज आया आफ्टर 1992, कैसे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर हम लोग अमेंडमेंट लेकर आए, जो हमारे इलेक्शंस थे वो मैंडेटरी हो गए, रिजर्वेशन मैंडेटरी कर दिया यहाँ पर, साथ में 1/3 पोजीशन वुमेन्स को भी मिला, और इन सब चीज़ों की देखरेख करता है स्टेट इलेक्शन कमीशन, जो कि हर एक स्टेट का डिफरेंट होता है। अब बात करते हैं रूरल लोकल गवर्नमेंट की। पॉपुलरली इसे हम लोग बोलते हैं पंचायती राज। तो पंचायती राज के अंदर हमें देखने को मिलती है ग्राम पंचायत, जो कि डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है फॉर एंटायर विलेज। पंचायत समिति, जिसके अंदर कुछ ग्राम पंचायत होती हैं जो कि एक साथ मिलकर क्या बनाती हैं, पंचायत समिति या फिर ब्लॉक या फिर मंडल। तो जब बहुत सारी ग्राम पंचायत एक साथ मिल जाती हैं तो वो क्या करती हैं, वो बना देती हैं पंचायत समिति या फिर ब्लॉक या फिर मंडल। जिला परिषद, जितनी भी पंचायत समितिज हैं या फिर मंडल्स हैं एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ये सब एक साथ मिलकर ज़िला परिषद फॉर्म करती हैं। आसान भाषा में समझते हैं, ग्राम पंचायत जैसे एक विलेज की जो पूरी पंचायत हो गई उसे बोलते हैं ग्राम पंचायत। फिर बहुत सारी ऐसी ग्राम पंचायत जुड़ गई तो क्या बन गया हमारा पंचायत समिति। अब ये जब बहुत सारी पंचायत समिति एक साथ हमने इन्हें जोड़ लिया या काउंट करा तो वो किसके अंडर आएंगी, ज़िला परिषद के अंदर। I hope अब आपको ये क्लियर होगा। अर्बन लोकल गवर्नमेंट, अब ये जो है ये रूरल मतलब गांव वाले एरिया के अंदर ये वाला पैटर्न फॉलो होता है, और जो सिटीज़ है वहाँ पर क्या चीज़ होती है, वहाँ पर हमें ज़्यादातर देखने को मिलता है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन। दिल्ली के अंदर देखा होगा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ऑफ दिल्ली। ऐसे अलग-अलग जगह कॉरपोरेशंस होती हैं, कहाँ कहाँ पर होती हैं ये जनरली अर्बन एरियाज़ मतलब कि जो सिटी वाले एरिया होगा ज़्यादातर वहाँ, और रूरल लोकल गवर्नमेंट कहाँ होती है, जहाँ पर थोड़ा गांव वाला एरिया होता है। अच्छा, आपके यहाँ पर क्या है, म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस है या फिर पंचायत है, पंचायत वाला सिस्टम है? कमेंट करके ज़रूर बताना। यहीं पर हमारा ये चैप्टर ख़त्म होता है। इस चैप्टर के अगर आपको सैम्पल पेपर चाहिए तो Subscribe करिए चैनल को, उसके साथ में ज्वाइन का बटन है उस पर क्लिक करके मेंबर बनिए। सैम्पल पेपर मिलेंगे, नोट्स मिलेंगे और आपको और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग चीज़ें मिलने वाली हैं साथ में। So thank you so much for watching this video. फटाफट वीडियो को Like करो, चैनल को Subscribe करो और मनु से ज्ञान लेते रहो।